Hey guys, once again welcome back in our channel chembym. So guys, Central University of Haryana ने आज यानी नाइन्थ ऑफ नवंबर को अपना सेकंड merit list और यूँ कहे तो सेकंड seat allotment list अपने official website cuh.ac.in पे रिलीज कर दिया है। आप यहाँ पे विजिट करके चेक कर सकते हैं। सो गाइज, इन्होंने अपना आज देख सकते हैं यहाँ पे डेट दिया गया है नाइन्थ ऑफ नवंबर को अपना सेकंड सिलेक्शन लिस्ट अपने ऑफिशियल पोर्टल पर रिलीज किया है। यहाँ पे देख सकते हैं different UG, integrated and PG programs के लिए जितने भी प्रोग्राम है central university of haryana में सभी का सेकेंड राउंड के लिए seat allotment list रिलीज हो गया है। फॉर एग्जांपल मैं बीटेक सी एस सी का ओपन करना चाहता हूँ, आपको शो करना चाहूँगा कि ये seat allotment list round two के लिए किस, आ, किस प्रकार का है। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये ओपन हो रहा है। सो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं provisional merit list for offer of admission to BTech CSE program second counselling as on ninth of November 2021। So guys, इस लिस्ट में जिन स्टूडेंट्स का नेम होगा उन्हें central university of haryana की तरफ से सीट ऑफर कर दिया गया है। अगर आप, आपको सीट एक्सेप्ट करना है तो आपको इनके counselling portal cuhadmission.samarth.edu.in पे विजिट करना है, अपना ईमेल पासवर्ड डाल कर लॉगिन करना है और उसके बाद अपना फ़ी पे कर देना है। फ़ी कितना देना है तो फ़ी इस बार एक सेमेस्टर का फ़ी लिया जा रहा है। सो अगर आपके काउंसलिंग पोर्टल पे फ़ी पेमेंट का लिंक एक्टिव हो गया होगा तो आप फ़ी पे करके सीट एक्सेप्ट कर सकते हैं। हो सके अभी तक फ़ी पेमेंट का लिंक एक्टिव नहीं हुआ होगा तो अभी नहीं हुआ होगा तो कल एक्टिव हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही एक्टिव होगा आप अपना फ़ी पे कर देना और सीट एक्सेप्ट कर लेना। So guys, second round of counselling 9 नवंबर से लेके ग्यारह नवंबर, नवंबर तक चलेगा। सो आपको सीट एक्सेप्ट करना है तो 11 नवंबर तक आपको हर हाल में आपको फ़ी पे करके सीट एक्सेप्ट कर लेना है। सो गाइज, अगर सेकेंड राउंड ऑफ काउंसलिंग के बाद भी बहुत ज़्यादा सीट वैकेंट बच जाती है तो मैक्सिमम चांसेस है कि इस बार भी थर्ड राउंड ऑफ काउंसलिंग कराया जाएगा, क्योंकि हर साल central university of haryana तीन राउंड करवाती थी एडमिशन के लिए, लेकिन इस बार सिर्फ दो, दो राउंड ही करवाया जा रहा है। लेकिन मैक्सिमम चांसेज है अगर सीट बहुत वैकेंट बचती है तो थर्ड राउंड भी होगा, और अगर थर्ड राउंड नहीं हुआ तो पंद्रह नवंबर को ये जितने भी सीट्स बचेंगे डिफरेंट डिपार्टमेंट में उनका वैकेंट लिस्ट अपने ऑफिशियल पोर्टल पे रिलीज करेंगे। उसके बाद उसी के बेसिस पे स्पॉट एडमिशन कराया जाएगा। स्पॉट एडमिशन के लिए आपको दोबारा रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और उसमें मार्क्स का कोई बैरियर नहीं होता है। बीस मार्क्स, तीस मार्क्स, पचास मार्क्स वाले बच्चे को भी सीट मिलती है। उसमें एक ही क्राइटेरिया होता है कि आपको सिर्फ रजिस्ट-, रजिस्टर्ड होना चाहिए। आप उस कोर्स के लिए रजिस्टर्ड हो गए और उसमें सीट वैकेंट बच रही है तो सीट फिल करने के लिए मार्क्स का कोई बैरियर नहीं है, जो बच्चा रजिस्टर करेगा उसको सीट मिलेगा। तो स्पॉट एडमिशन का यही फ़ायदा होता है। और इस बार सीट काफ़ी वैकेंट बच गई है क्योंकि इस बार सेंट्रल यूनिवर्सिटी का काउंसलिंग बहुत ही अजीब तरह से हो रहा है, इसलिए बच्चे में बहुत कन्फ्यूजन है क्योंकि बहुत सेंट्रल यूनिवर्सिटीज ऐसा है जिनका अभी तक पहला merit list भी नहीं आया है और यहाँ पे central university of haryana का काउंसलिंग दो दिन में ख़त्म होने जा रहा है। सो बच्चे में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है। सो अगर आपको सीट सेकेंड राउंड में नहीं मिला है तो आप स्पॉट राउंड के लिए तैयार रहिए, उसमें सीट मिलने का चांसेस मैक्सिमम है। सो गाइज, ये था सेकेंड राउंड के रिगार्डिंग कुछ बातें। अगर आपको कोई भी डाउट, कोई भी क्यूरी है तो नीचे कमेंट कीजिएगा। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।